नमस्कार, पर्दाफाश देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ सोनाली। आज पर्दाफाश में बात करेंगे अखिलेश की बढ़ती टेंशन की। जी हां, Akhilesh Yadav चाहे मीडिया और इंटरव्यूज में जितना भी दिखा दे कि वो ठीक हैं, उनके बगावती नेता परिवार में परेशानी से कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अंदर ही अंदर Akhilesh Yadav परेशान हैं। अंदर ही अंदर अखिलेश को डर सताने लगा है, क्योंकि अब वो जान चुके हैं कि सत्ता उनके हाथ अब सालों साल नहीं आने वाली है। अब सपा की नैया डूब नहीं रही बल्कि डूब चुकी है, क्योंकि बीजेपी को हिलाना अब मुश्किल है। पहले बात करते हैं अखिलेश की टेंशन की, उसके बाद आपको बताएंगे कि बीजेपी क्यों इतनी ताकतवर है कि बड़ी-बड़ी पार्टियों के अब पसीने छूट रहे हैं। पहले शुरू करते हैं Akhilesh Yadav की बढ़ती हुई टेंशन से। दरअसल विधानसभा चुनाव 2022 के बाद Akhilesh Yadav का कॉन्फिडेंस में तो कोई कमी नहीं आई थी। हाँ, भले ही सत्ता उनके हाथ से जरूर निकल गई, लेकिन उनके लोग उनके साथ थे। चाहे पार्टी की बात करें, चाहे नेताओं की कहे, चाहे परिवार की बात करें या फिर उनके गढ़ में न लोगों की, जिसको सपा पर पूरा भरोसा था। जी हाँ, था हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि सपा प्रमुख का कॉन्फिडेंस तब मात खाया जब उपचुनाव में उनके ही गढ़ में आजम और अखिलेश को बीजेपी ने धो दिया था। ये बात शायद Akhilesh Yadav को पची नहीं। सालों से, दशकों से सपा का गढ़ आजमगढ़, जहां आजम की तूती बोलती थी, Akhilesh Yadav मानो आजमगढ़ के भगवान थे, लेकिन योगी ने उनकी धारणा बदल दी। मुसलमानों के इस इलाके ने भी भगवा को चुना और योगी और निरहुआ ने जीत हासिल की। बस वहीं से शुरू हुई Akhilesh Yadav की उल्टी गिनती। उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव में samajwadi party ने छोटे-छोटे दलों के साथ गठबंधन किया। तमाम दल एक पाले में एक यूनिट के रूप में चुनाव लड़ते नजर आए। सपा अध्यक्ष Akhilesh Yadav ने इससे पहले बड़े दलों के साथ गठबंधन किया, जो प्रभावी नहीं रहा। इस चुनाव में गठबंधन का स्वरूप बदला तो इसका फायदा पार्टी को बड़े वोट प्रतिशत में दिखा। मुलायम परिवार भी इस चुनाव में Akhilesh Yadav के पीछे खड़ा दिखाई दिया, खास तौर से Akhilesh Yadav के नाराज चाचा ShivpalYadav. लेकिन चुनाव खत्म होते ही ShivpalYadav की नाराजगी की सूचना सामने आ गई। ShivpalYadav अभी सरेंडर मोड पर आ गए। इसके बाद भी Akhilesh Yadav की ओर से उन्हें नजरअंदाज किया जा रहा है। Samajwadi Party ने उन्हें इटावा के जसवंत नगर विधानसभा सीट से उम्मीदवार बनाया था। दरअसल चुनाव से पहले samajwadi party और शिवपाल की प्रगतिशील samajwadi party के बीच गठबंधन को लेकर बातचीत शुरू हुई। शिवपाल ने सपा के साथ गठबंधन की इच्छा जताई। पहले उन्होंने 100 सीटों पर उम्मीदवार उतारने का दावा किया, इसके बाद 50 सीटों पर आए, अंत में 32 सीटों पर चुनाव लड़ने की बात कही।
Samajwadi Party ने शिवपाल के साथ गठबंधन तो किया, लेकिन केवल उन्हें ही टिकट दिया। इससे शिवपाल की टीम बिखर गई और अब samajwadi party उन्हें अपना विधायक मानने से इनकार कर रही है। तो धीरे-धीरे जो चाचा akhilesh yadav को सीएम बनाने पर उतारू थे, आज उनसे तलाक के मूड में है। दरअसल ये सब अखिलेश का केयर फ्री एटीट्यूड भी एक बहुत बड़ा कारण है कि akhilesh yadav से उनके ही लोग दूरी बनाते हैं, लेकिन akhilesh yadav का घमंड चूर नहीं होता। रामायण में भी आपने देखा होगा, रावण के अंत से पहले सब जानते थे कि उसका अंत निश्चित है, क्योंकि वो गलत थे। कुंभकर्ण से लेकर मेघनाथ सबने रावण को समझाया था कि जिस राह पर निकले हो उसमें अंत है, ये गलत है। वैसे ही akhilesh yadav को अपनों ने कई बार समझाया, लेकिन akhilesh yadav कहाँ किसी की सुनने वाले हैं। घमंड में टूटकर अखिलेश ने न किसी की सुनी न मानी। विधानसभा उपचुनाव एक के बाद एक उनको सेटबैक लगता रहा। वहीं आजम खान जो सपा में काफी बड़ा प्रभाव रखते हैं, सपा की जीत पिछले चुनावों में आजम खान का बहुत बड़ा रोल था। मुस्लिम फैक्टर सपा को बनाने में एक बहुत बड़ा प्रभाव रखता है। उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव में करारी हार के बाद विधान परिषद में भी samajwadi party को बुरी तरह मुंह की खानी पड़ी है। इसके बाद samajwadi party के मुखिया और पूर्व मुख्यमंत्री akhilesh yadav के खिलाफ पार्टी में मुस्लिम नेताओं ने एक तरह से मोर्चा खोल दिया है। आजम खान और शफीकुर रहमान बर्क से लेकर कई मुस्लिम नेताओं की नाराजगी सामने आई है। प्रदेश में माहौल बन गया है कि मुसलमानों का samajwadi party और खासकर अध्यक्ष akhilesh yadav से मोहभंग हो रहा है। लेकिन सवाल यह है कि अखिलेश से नाराज मुसलमानों के पास आखिर चॉइस क्या है। samajwadi party के मुस्लिम नेताओं के साथ अब मुस्लिम संगठन भी akhilesh yadav के नेतृत्व क्षमता पर सवाल उठा रहे हैं। खासकर विधान परिषद के चुनाव में samajwadi party के खराब प्रदर्शन के बाद ये सवाल और पुख्ता होकर उभर रहा है। दरअसल samajwadi party के गढ़ समझे जाने वाले इटावा, मैनपुरी और आजमगढ़ जैसे जिलों में samajwadi party के उम्मीदवारों की जमानत जब्त हुई है। इससे आम धारणा बन रही है कि akhilesh yadav अपने ही लोगों को बीजेपी में जाने से रोक नहीं पा रहे। शहाबुद्दीन रिजवी ने भी अपने बयान में इस मुद्दे को उठाया था। उन्होंने कहा था कि विधानसभा चुनाव में मुसलमानों ने samajwadi party को एक तरफा वोट दिया था, इससे पार्टी की ताकत तो बढ़ी मगर उसकी सरकार नहीं बन सकी। इसके लिए akhilesh yadav पूरी तरह जिम्मेदार हैं। वो अपने समुदाय यानी यादव वोटरों को एकजुट रखने में पूरी तरह नाकाम रहे। यादव बहुल तिरालीस विधानसभा सीटों पर बीजेपी की जीत इसका ठोस सबूत है। राजनीति में कयास लगते रहे हैं, पार्टियों के अंदर नाराजगी चलती रहती है। ये बगावत में तब तक नहीं बदलती जब तक सामने कोई ठोस चॉइस ना हो।
Samajwadi Party से नाराज चल रहे मुस्लिम नेताओं के सामने विकल्प का संकट है। जो विकल्प है वो अब आजमाए हुए हैं, लिहाजा नाराजगी देर सबेर ठंडी पड़ जाएगी। लगता है नाराजगी जताने वाले मुस्लिम नेता Samajwadi Party के अंदर ही अपनी जगह मजबूत करना चाहते हैं। इस नाराजगी से akhilesh yadav को एक मजबूत संकेत जरूर मिल रहा है कि उन्हें अपने राजनीतिक तौर तरीकों को बदलना होगा। उन्हें ये साबित करना होगा कि आगे चलकर वो योगी आदित्यनाथ का विकल्प बन सकते हैं। अंदरूनी और बाहरी नाराजगी से जूझते हुए akhilesh yadav के लिए ये सबसे बड़ी चुनौती है। पर्दाफाश में आज के लिए इतना ही। देखते रहिए कैपिटल टीवी। नमस्कार।